बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीनस टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका मेज़बान Muhammad Ali Panjwani और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टॉक गाला। नाज़रीन, बरोज़ जुम्मा 19 अगस्त अगर हम देखें तो स्टॉक मार्केट जो है वो थोड़ी रेंज बाउंड थी और स्टॉक मार्केट में जो है हम वॉल्यूम्स के हिसाब से मामला देखें तो काफ़ी डल वॉल्यूम्स थे, वॉल्यूम्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा श्रिंक हो चुके हैं और मार्केट जो है वो थोड़ी सी स्लाइटली जो है मार्केट ने करेक्शन लिया है, 200 पॉइंट का मार्केट ने करेक्शन लिया है। जो अभी सपोर्ट लेवल बन रहा है, नेक्स्ट जो सपोर्ट लेवल बन रहा है अगर हम टेक्निकल लेवल्स पर देखें तो वो बयालीस हज़ार पाँच सौ चालीस के पास बन रहा है। तो तकरीबन आप समझें कि 700 से 800 पॉइंट के मार्केट मज़ीद करेक्शन यहाँ से ले सकती है। करेक्शन मंदी में जाती है या आगे जाके मार्केट जो है दोबारा कवर होती है, अभी देखना बाकी है। नेक्स्ट वीक जो अगर हम देखें तो रोल ओवर वीक है, तो रोल ओवर वीक में भी हम मामला थोड़े मार्केट के जो है वो इसी तरह से देंगे देखेंगे, मिला जुला रुझान रहेगा मार्केट में। स्लाइटली जो है मार्केट वो थोड़ी अप एंड डाउन मार्केट जो है वो अपना दिखाएगी, लेकिन जो टेक्निकल इंडिकेटर्स दिखा रहे हैं, जो चीज़ें प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि मार्केट ने जिस हिसाब से एक रैली बनाई है, इंडेक्स ने जिस हिसाब से K S E hundred index ने जिस हिसाब से परफॉर्म किया है, तो लग ये रहा है कि जो हमारा K S E hundred index है वो 700 से 800 पॉइंट की मजीद जो है वो करेक्शन बना सकता है, करेक्शन जो है वो ड्यू है। बरोज़ पीर 22 अगस्त का हम देखेंगे तो मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंस होने जा रही है। तो जैसे ही वीक शुरू होगा, रोल ओवर वीक होगा और हम जो है मॉनेटरी पॉलिसी के भी मामला देखेंगे। जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जो तखमीना लगाया जा रहा है मेजॉरिटी साइड से, वो यही है कि जो हमारा बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट है वो मेंटेन ही रहेगा। 15 परसेंट जो है वो इंटरेस्ट रेट मेंटेन रहेगा। स्लाइटली जो है वो बढ़ सकता है 50 बेसिस पॉइंट। अगर 50 बेसिस पॉइंट से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो सवालिया निशान जनरेट कर देगा। अब तक जो हमने परफॉर्मेंस देखी है पीआईबी ऑक्शंस की और दीगर जो बॉन्ड्स जो है उनमें यील्ड में हमने मामला देखे हैं, तो उस हिसाब से इंटरेस्ट रेट ज़्यादा बढ़ा नहीं है। तो अंदाज़ा यही लगाया जा रहा है मेजॉरिटी साइड से कि जो 15 परसेंट जो हमारा इंटरेस्ट रेट है बेंचमार्क वो मेंटेन रहेगा। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक सर्कुलर अनाउंस किया है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, उसमें हम देखें तो जो नए गवर्नर थे जो अपॉइंट होना था तो वो अपॉइंटमेंट उनकी हो चुकी है। जमील अहमद अगर हम देखें तो वो अपॉइंट हुए हैं new governor. Government of Pakistan की तरफ से जो है ये नोटिस जारी कर दिया गया है। मई के महीने में हमने देखा कि जो बाकिर रज़ा साहब थे उन्होंने अपना टेन्योर पूरा किया और इसके बाद एक्टिंग हम देखें तो गवर्नर डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद साहब थे और जिनका भी जो है ये टाइम अभी ख़त्म हो गया है। जमील अहमद साहब जो है उन्होंने चार्ज ले लिया है और तकरीबन पाँच साल तक जो है वो अपना टेन्योर पूरा कंप्लीट करेंगे। तो जो फर्स्ट इवेंट आने जा रहा है उनकी अपॉइंटमेंट के बाद, तो 22 तारीख को जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी है। तो ज़्यादातर यही लग रहा है कि जिस हिसाब से ये तकर्रुरी हुई है तो जो स्टेट बैंक में मामलात हैं वो उसी तरह से लग रहे हैं कि हमारा जो इंटरेस्ट रेट है वो मेंटेन रहेगा।
नाज़रीन, इसके अलावा अगर हम बात करें तो उनतीस अगस्त से जो है IMF के साथ दोबारा मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। IMF ने जो है वो तीन अभी ऑब्जर्वेशंस रखी हैं जिन पे पाकिस्तानी हुकूमत के साथ पाकिस्तानी जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है और पाकिस्तान की जो टीम है उससे ये ऑब्जर्वेशंस पे बात करना, डिस्कस करना भी ज़रूरी है। तो इसका मतलब ये है कि थोड़े मामला तो और लेंदी चल सकते हैं। जितने भी एमओयू साइन होने थे, जितने भी लेटर ऑफ इंटेंट साइन होने थे, जितने भी जो प्रोसीडिंग्स थी, जो लेटरबाजी थी, वो सारी चीज़ें तो हो गई हैं, लेकिन इसके बाद भी जो है चंद खदशात हैं IMF को। तो IMF जो है उस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मज़ीद चीज़ें मांगेगा, मज़ीद जो है वो इस चीज़ की वजाहत मांगेगा। सबसे पहले अगर हम देखें तो जो IMF है उसने जो चीज़ें इंडिकेट की है उसमें देखा जाए तो जो पेमेंट करनी है इक्कीस अरब डॉलर की पाकिस्तान को इस फिस्कल ईयर, जो हम देखें तो इंटरेस्ट की मद में है या लोन की जो अदायगी की मद में है, पास्ट में जो लोन लिया है उसकी अदायगी के मद में, तो वो सारे मामलात भी जो है वो IMF को जानने हैं कि किस तरह से इक्कीस बिलियन जो डॉलर्स हैं उसकी रीपेमेंट्स होगी और जो सूद है, जो इंटरेस्ट है वो किस तरह से है ना उनकी पेमेंट की जाएगी। सेकंड जो IMF मांग रहा है, सेकंड जो IMF का मुतालबा है जिस पर ऑब्जर्वेशन यानी ऑब्जर्वेशन का जवाब देना है पाकिस्तानी हुकूमत को, वो ये है कि जो रिज़र्व है वो six to seven billion dollar any time maintain रखना है, तब जाकर जो है IMF इस चीज़ पे आमादा होगा कि जो ये जो ट्रेंच है उसको कंटिन्यू करना है। तो six to seven billion dollar जो है उसकी भी जो है पाकिस्तानी हुकूमत को वजाहत देनी है कि वो हर टाइम जो है during the during the tranche वो मेंटेन रहेगा। इसके अलावा जो तीसरी कंडीशन है वो ये है कि पाकिस्तान को जो है वो इस चीज़ का यानी वजाहत देनी है कि जो टेन बिलियन डॉलर का जो अभी बजट है, बजट में एक्सपेंडिचर है, जो बजट पाकिस्तानी हुकूमत ने जो है वो अनाउंस किया है तकरीबन दस अरब डॉलर, दस अरब रुपए का पाकिस्तानी रुपए का, दस दस खरब पाकिस्तानी रुपए का और दस बिलियन डॉलर जो है उसमें अगर हम देखें डॉलर में देखें तो उसकी भी जो है वो पाकिस्तानी हुकूमत को वजाहत देनी है, उसके भी जो है मामला तो बत, बताने हैं। IMF ने जो है वो पाकिस्तान को पूरा एक स्ट्रक्चर बना के दिया है और IMF ने जो है काफ़ी ज़्यादा शिकवे शिकायत भी किए हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत जितनी भी आई है, जितने भी मामला चले हैं पास से लेकर अब तक जो करंट चल रहा है, तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो है वो खातिर ख्वाह इकदामात नहीं किए। उन्होंने जो है एफबीआर के पुअर परफॉर्मेंस पे सवालिया निशान उठाए हैं। वंस अगेन हम अपने प्लेटफॉर्म से यही कहते आ रहे हैं कि दो हज़ार पंद्रह से पाकिस्तान को IMF ने ये डायरेक्ट किया है कि point of sale and track and trace system पे काम होना चाहिए, एफबीआर का जो है वो ये काम बनना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम हम जो है उस पर काम नहीं कर रहे, वर्किंग नहीं कर रहे।
हमारा जो फ्रेमवर्क है वो उस हिसाब से काम नहीं करता। अगर FBR point of sale और ट्रैक और ट्रेस सिस्टम पे काम करता है, ट्रैक और ट्रेस सिस्टम का अगर एग्जांपल ले लें तो जो कंपनीज हैं वो पिटिशन दायर कर देती हैं, वो स्टे ऑर्डर ले लेती हैं ऑनरेबल कोर्ट से। तो ये सारे मामलात हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमारे यहाँ पर जो है इनडायरेक्ट टैक्स का जो रुझान है, IMF ने ये भी शिकवा किया है कि इनडायरेक्ट टैक्स पर ही जो गवर्नमेंट है वो हर वक्त रिलाई कर रही होती है। तो ये मामलात भी जो है वो पाकिस्तान सुधारने में नाकाम रहा है। IMF ने अनगिनत बार जो है इन चीज़ों पे पाकिस्तानी हुकूमत को फोकस कराया है। टोटल IMF के आदाद शुमार के हिसाब से पाकिस्तान को जो ये फिस्कल ईयर जाएगा 2023 जून तक का, तो पाकिस्तान को 40 से 42 अरब डॉलर जो है उसका उसके मामला बनाने हैं और उस हिसाब से मामला चलाने हैं। तो IMF ने जो है वो एक तरह से सवाल पूछ लिया है पाकिस्तान से कि पाकिस्तान 40 से 42 अरब डॉलर जो है वो कैसे जनरेट करेगा, कैसे मामला चलाएगा कि उसके पास जो है इस तरह की जो रकम है वो अवेलेबल हो। तो IMF जो है एक तरह से पाकिस्तान को यही इंडिकेट कर रहा है कि ये जो टेन्योर होगा, ये जो ट्रेंच होगा जो कि 2023 तक चलेगा, तो ये आखिरी ट्रेंच होगा IMF की तरफ से। इसके बाद IMF जो है उसने पाकिस्तान को क्लियर कट कह दिया है, इनडायरेक्ट वे में उन, उनको कह दिया है कि आप जो है IMF पे ज़्यादा इन्हिसार अब अब की बार नहीं कीजिएगा, इन फ्यूचर जो है IMF आपको ज़्यादा रकम नहीं दे पाएगा। इस वजह से हम मामला देख रहे हैं कि जब से मौजूदा काबीना आई है, मौजूदा गवर्नमेंट आई है, तो ये मामला लिंगर ऑन होते जा रहे थे। पास्ट हुकूमत में भी अगर हम देखें तो शौकत तरीन का जो टेन्योर था वज़ीर ख़जाना पास्ट के, तो वो भी जो है IMF से इस वजह से किनारा कर रहे थे। PTI की जो हुकूमत थी उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब थे, इस इन चीज़ों की वजह से IMF से किनारा कर रहे थे और दूसरे वेंचर्स पे, दूसरे वेन्यू पे जा रहे थे। तो ये सबसे बड़ा पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी रियासत के लिए सवालिया निशान है कि जो प्रो यूएस लॉबी में हम जो जा रहे हैं, एंटर हुए हैं और आज़ादी के बाद से हम इन चीज़ों में चलते आ रहे हैं, तो ये जो है पाकिस्तान के लिए गोइंग फॉरवर्ड फ़ायदेमंद साबित होगा या पाकिस्तान जो है वो अपने पाँव में कुल्हाड़ी मार रहा है या पाकिस्तान के माशी मामलात आगे जाके मज़ीद बिगड़ेंगे। ग्वादर सीपेक के जो मामलात अगर हम देखें तो वो भी पाकिस्तान ने शट डाउन कर दिए हैं। प्रो चाइना प्रो रशिया जो लॉबी एक बन रही थी, जिस पे काम हो रहा था, जिस पे वर्किंग चल रही थी, वो भी जो है पाकिस्तान ने वो अपॉर्चुनिटी भी जो है वो ज़ाया कर दी है। तो पाकिस्तान जो है वो किस डायरेक्शन पे जा रहा है और क्या प्रो यूएस रहना और IMF पे इन्हिसार करना पाकिस्तान के लिए वाकई में ज़रूरी है। इसी तरह के मामलात अगर हम देखें तो दिसंबर 2013 में इस्माइली मुस्लिम बरादरी के रूहानी पेशवा प्रिंस करीम आगा खान, उन्होंने जो है वो पाकिस्तान के अपने दौरे पर वज़ीर आज़म हाउस में उस वक्त के वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब से और उस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर जो इसहाक डार साहब हैं उनसे जो है वो अपने ख्यालात का इजहार किया था और उन्होंने जो है वो IMF पे ज़्यादा इन्हिसार रहने पर जो है वो आ, पाकिस्तानी हुकूमत को और पाकिस्तानी रियासत को जो है वो वार्निंग जारी की थी। क्या चीज़ की, क्या बात की थी उन्होंने, आपसे थोड़ी बहुत चीज़ें शेयर कर लूँ। इस वक्त पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर IMF पर भरोसा कर रहा है, लेकिन कुछ ऐसे इकदाम भी करने चाहिए कि इस पर इन्हिसार कम किया जा सके। पाकिस्तान मेरे दिल के बहुत करीब है और मैं खबरदार करना चाहता हूं कि अपने ज़र मुबादला के ज़खायर को सहारा देने के लिए इस वक्त पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर IMF पर भरोसा कर रहा है। इनकी हर बात मानना पाकिस्तान की मजबूरी है, लेकिन कुछ ऐसे इकदाम भी करने चाहिए कि इस पर इन्हिसार कम किया जा सके। ये जो वार्निंग थी ये हिज हाइनस प्रिंस करीम आगा खान, जो कि फाउंडिंग मेंबर हैं और चेयरमैन हैं AKDN आगा खान डेवलपमेंट नेटवर्क के और फिलैंथ्रोपिस्ट हैं और रूहानी पेशवा हैं, उन्होंने भी जो है वो इस तरह की वार्निंग जारी की थी। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को, उस वक्त की जो काबीना थी उनको ये वार्निंग जारी की थी। उसकी बेसिक वजह ये थी कि पाकिस्तान जो है वो अपनी पोटेंशियल को नहीं पहचान रहा। पाकिस्तान की जितनी भी रियासतें आई हैं, जितनी भी हुकूमतें आई हैं, उन्होंने जो है पाकिस्तान के फुल पोटेंशियल पे काम नहीं किया। पाकिस्तान जो है अगर देखा जाए पूरी तरह से अल्लाह पाक की नेमतों से घिरा हुआ है। अल्लाह पाक की बेशुमार नेमतें पाकिस्तान में है, इस रूह ज़मीन पर है, लेकिन इन चीज़ों को प्रॉपर यूटिलाइज नहीं किया गया है और पाकिस्तान जो है वो कशकोल लेकर जो है पूरी दुनिया से जो है पाकिस्तान ने बोरोइंग की है। और अभी भी जो हम पैटर्न देख रहे हैं, जो मामला देख रहे हैं, वो कुछ इसी तरह के हैं। IMF पे ज़्यादा इन्हिसार करना, IMF खुद भी जो है वो यही कह रहा है कि ये जो ट्रेंच है इसमें हम जो जितनी इमदाद कर सकते हैं, जितना आपको सपोर्ट कर सकते हैं वो सपोर्ट करेंगे, लेकिन 40 से 42 बिलियन डॉलर पाकिस्तान कैसे जनरेट करेगा, पाकिस्तान क्या मामला करेगा, तो ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। पाकिस्तान को जो है अपना डायरेक्शन, अपना रुख जो है वो चेंज करना होगा अगर माशी तौर पे पाकिस्तान को तरक्की करनी है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारे मामलात हैं। अगर पाकिस्तान प्रॉपर तरीके से जो है वो track and trace system point of sale पे काम करता है और पाकिस्तानी जो अवाम है वो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी पे काम करती है। डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी बेसिकली जो हम इनडायरेक्ट टैक्स दे रहे होते हैं, अवाम अन्नास जो टैक्स दे रही होती है, वो सारा जो डेटा है, वो फिगर्स है, वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं होता और उन उनमें से खसी रकम अगर हम देखें तो वो पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी रियासत तक नहीं पहुंचती। तो इन चीज़ों के पेश नज़र जो है इस तरह के मामला चलाने होंगे पाकिस्तान को कि ये मा, माशी मामला जो है वो लॉन्ग लास्टिंग रहे, किसी से इमदाद लेने की, किसी से पैसे बोरो करने की ज़रूरत ना पड़े। नाजरीन ब्रेक पर जाते हैं, ब्रेक के बाद आप लोगों के साथ डेटा शेयर किया जाएगा, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, सबसे पहले डॉलर की बात करें तो डॉलर हम देखें तो पाक रुपी जो है वो थोड़ा दोबारा रिकवर होना शुरू हो गया और थोड़ा लग ये रहा है, मामला इस तरह से लग रहे हैं कि जो डॉलर और रुपी में जो मामलात हैं वो थोड़े बहुत स्टेबल रहेंगे। 214 का जो लेवल है उसमें जो है ये मामला थोड़े बहुत स्टेबल होते हुए नज़र आ रहे हैं, अनटिल एंड अनलेस कोई ऐसी चीज़ ना आ जाए कि जो है डॉलर दोबारा सर्ज होना शुरू हो जाए। इंपोर्ट पे जो पाबंदियां थी वो जो गवर्नमेंट ने है वो दोबारा ले ली हैं, दोबारा मामला ले लें IMF के डायरेक्शन पर। तो IMF के कहने पे हमने सारी चीज़ें मान ली हैं, लेकिन अगर IMF पेमेंट नहीं देता या IMF थोड़ा और इसको लिंगर ऑन करता है, मामला को चलाता है, जो IMF के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर नहीं होते, तो ये पाकिस्तान के लिए एक डिज़ास्टर चीज़ साबित हो सकती है। डॉलर अगर हम देखें तो इंटरबैंक में जो क्लोजिंग की है दो सौ चौदह आशारिया पैंसठ की की है और पाक रुपी ने जो है वो थोड़ा अप्रिशिएट हुआ है सिफर आशारिया चौदह परसेंट। रिचर्ड बे कोल प्राइस की अगर हम बात करें तो तीन सौ पैंतालीस डॉलर चल रहा है, इसने तीन आशारिया पच्चीस डॉलर जो है वो गेन किया है। डब्ल्यू टी आई क्रूड ऑयल अगर हम देखें तो इक्यानवे आशारिया बाईस डॉलर फी बैरल चल रहा है, इसने सिफर आशारिया बहत्तर सेंट जो है वो गेन किया है। गोल्ड की कीमत, सोने की कीमत इस मुताबिक है, एक तोला सोना एक लाख इकतालीस हज़ार दो सौ चल रहा है। दस ग्राम सोने की कीमत एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये है। इंडेक्स वैल्यूएशन मुताबिक है, मार्केट का करंट इंडेक्स तैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तर पर है। मार्केट ने दो सौ दस पॉइंट लूज किए हैं। मार्केट की पिछली क्लोजिंग तैंतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी पर थी। टोटल 35 करोड़ शेयर का काम हुआ है, जिसमें से 19 करोड़ शेयर सेटल हुए हैं। सेटलमेंट का परसेंटेज अगर हम देखें तो तिरपन आशारिया इकसठ परसेंट है। पी रेशो जो मल्टीपल है चार आशारिया छियालीस का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन सात आशारिया बीस खरब रुपए की है। इजाफा एक सौ दस कंपनी में हुआ है, गिरावट का शिकार एक सौ पिचासी कंपनी है, बरकरार अट्ठाईस कंपनी है। एक साल का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव नौ आशारिया सिफर नौ परसेंट है। अब तक का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव दो आशारिया सतानवे परसेंट है। डे रेंज मुताबिक है, मार्केट ने नीचे तैंतालीस हज़ार दो सौ बत्तीस का लो बनाया, जबकि ऊपर तैंतालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस का हाई बनाया। बावन हफ्तों का रेंज मुताबिक है, मार्केट ने नीचे उनतालीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस का लो बनाया, जबकि ऊपर अड़तालीस हज़ार एक सौ चवालीस का हाई बनाया। फीपीलीपी डेटा अगर हम देखें तो सबसे बड़ी जो बाइंग हुई है वो कंपनीज की हुई है। सेकंड नंबर पे अगर हम देखें तो म्यूचुअल फंड्स की है। सेलिंग अगर हम देखें तो सबसे बड़ी जो सेलिंग है वो ब्रोकर प्रोप्राइटरी की है। सेकंड नंबर पे अगर हम देखें तो इंश्योरेंस कंपनी की है। नाज़रीन, ये था मार्केट का डेटा। उम्मीद है इस डेटा से आप मुस्तफ़ीद हुए होंगे। वंस अगेन पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा सवालिया निशान है IMF की तरफ से, और हमें देखना है उनतीस अगस्त से किस तरह से IMF से डायलॉग्स चलते हैं। ये दोबारा जो है वो मामला डायलॉग बाजी की तरफ जाएंगे। लेटर ऑफ इंटेंट है, जो जितने भी एमओयू साइन हुए हैं, जितने भी मामलात हुए हैं, वो सारी चीज़ें जो है उनके बावजूद IMF जो है मज़ीद चीज़ें मांग रहा है और मज़ीद जो अपने तहफ़्फ़ुज़ात है वो दूर करना चाहता है। पाकिस्तान को IMF के आदाद शुमार के हिसाब से 40 से 42 बिलियन डॉलर जो है वो अरेंज करने हैं इस फिस्कल ईयर, जिसमें से 21 बिलियन डॉलर जो है वो सिर्फ सूद अदा करना है, इंटरेस्ट पे करना है, जो पास्ट की बोरोइंग की है, पास्ट में जो कर्जा लिया है उनका। तो ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी रियासत जो मौजूदा काबीना है, फाइनेंस मिनिस्ट्री है, वो इस मामला पे किस तरह से वर्किंग करती है और किस तरह से इन मामला पे ओवरकम होती है। नाज़रीन, अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदनों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।